नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं किसमत कनेक्षन और मैं हूँ आपके साथ चैलेंदर पांडे आज हम बात करेंगे जोतिश की दुनिया के सबसे खुबसूरत ग्रह के बारे में जो व्यक्ति को खुबसूरती, ग्लैमर, आकरशन प्रदान करता है बात करेंगे शुक्र के बारे में शुक्र को कैसे जाने कि हमारे जीवन में शुक्र का शुब प्रभाव है, शुक्र का अच्छा प्रभाव है और अगर शुक्र का नकारात्मक प्रभाव है जीवन में निगेटिव असर है जीवन में तो इस नकारात्मक प्रभाव को दूर कैसे किया जाए तो बात होगी आज शुक्र के लक्षणों की बात करेंगे बारा राशी के लोगों के दैनिक राशी फल की और कारिक्रम के अंत में आपको बताएंगे स्वस्त रहने के सरल उपाए निरोगी भव में और देंगे सफलता का एक विशेश उपाए सकसिस मंत्र में तो चलिए कारिक्रम की शुरुवात करते हैं और सबसे पहले जान लेते हैं पंचांग दिनांक 2 सितंबर 2023 दिन शनीवार तिथी है भाद्रपद कृष्ण पक्ष की तृतिया तिथी रात के 8 बच के 49 मिनट तक नक्षत्र है उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र दोपहर के 12 बच के 31 मिनट तक चंद्रमा मीन राशी में संचरण कर रहे हैं राहुकाल का समय सुबह के 9 बजे से 10 बच कर 30 मिनट तक पूर्व दिशा की तरफ यात्रा करने की मना ही है लेकिन अगर यात्रा करना जरूरी है मजबूरी है तो जरासा घी खाकर और भगवान का समर्ण करके यात्रा करेंगे तो मुश्किल से बचे रहेंगे अब जानते हैं 2 सितंबर 2023 दिन शनीवार को प्रातह काल 5 बच कर 30 मिनट पर ग्रहों की स्थिती क्या है सूर्य और बुद्ध विद्यमान है सिंग राशी में मंगल विद्यमान है कन्या राशी में केतु विद्यमान है तुला राशी में शनी विद्यमान है कुम्भ राशी में शंद्रमा विद्यमान है मीन राशी में और ब्रिहस्पती तथा राहू संचरण कर रहे हैं मेश राशी में इसके अलावा शुक्र भी फिलहाल संचरण कर रहे हैं करक राशी में ग्रहों की इसी इस्थिती के आधार पर आगे हम जानेंगे कि आपका दैनिक राशीफल कैसा है सबसे पहले जानते हैं कि शुक्र के कमजोर होने के लक्षन क्या है ये हम अपने लक्षनों से अपने सिम्टम से कैसे समझें कि हमारा शुक्र कमजोर है देखिए शुक्र अगर कमजोर होगा तो व्यक्ति बिल्कुल आकर शक नहीं होगा बिल्कुल अट्रेक्टिव नहीं होगा ना तो रूप रंग से अट्रेक्टिव होगा और ना अपने कपणों से अपने परिधान से अट्रेक्टिव होगा शुक्र अगर कमजोर होगा तो व्यक्ती बहुत साप सुत्रे तरीके से या बहुत अच्छे तरीके से नहीं रहेगा शुक्र अगर कमजोर हो तो आप सुबिधा कितनी भी जुटा लीजिए लेकिन सुख नहीं मिलेगा आप बढ़ियां गारी खरीद तो लेंगे लेकिन बढ़ियां गारी में यात्रा नहीं होगी बढ़िया पलंग तो होगा लेकिन बढ़िया नीद नहीं आएगी सुबिधा आप जुटा लेंगे लेकिन जो हैपिनेस है जो खुशिया है जो सुख है वो आपको नहीं मिलेगा अगर किसी पुरुष का शुक्र कमजोर है तो उसे इस्तरी सुख कभी नहीं मिल सकता और दामपत्य जीवन में मेरिटल लाइफ में लाख प्रियास करने के बावजूद जीवन में सुख आही नहीं सकता अगर शुक्र आपका कमजोर है तो शुक्र जिनका कमजोर होता है ऐसे लोग जादातर काम भाव में और प्रदर्शन में ही लिप्त रहते हैं वो कोशिश करते हैं कि प्रेजेंटेबल बन जाएं लोग उनकी तरफ आकरशित हों उनके साथ जुड़ें लेकिन शुक्र के कमजोर होने की वज़ज़ से ऐसा बिलकुल नहीं हो पाता इसलिए अगर शुक्र कमजोर है तो जीवन में जो हैपिनेस है जीवन में जो खुशिया हैं वो कमजोर होंगी और तमाम प्रियास करने के बावजूद जीवन में पॉम्प एंड शो ग्लैमर और प्रजेंटेशन नहीं रहेगा शुक्र अगर बेहतर हो मजबूत हो तो उसके लक्षण क्या है ये जानेंगे लेकिन आपको याद दिला दें कि कारिक्रम के अंत में हम आपको बताएंगे स्वस्त रहने के सरल उपाए निरोगी भव में और देंगे सफलता का एक विशेश उपाए सक्सिस मंत्र में फिलहाल जान लेते हैं मेश, व्रिशब, मिथुन और करक राशी के लोगों का दैनिक राशी फल मेश राशी व्यर्थ के विवाद हो सकते हैं स्वास्थ आपका बिगर सकता है धन के खर्चे बढ़ेंगे जिस वज़र से आपको परिशानी होगी शनी मंत्र का अगर आप जब करने ओम, शंग, शनैश्चराय, नमा तो आपका दिन कुछ हद तक बेहतर होगा व्रिशब राशी सेहत आपकी अच्छी बनी रहेगी काम की समस्या आपके दूर होगी धन लाब के योग आपके लिए बन रहे हैं खाने पीने की वस्तुका अगर आप दान करें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा मिथुन राशी छोटी यात्रा के योग बन रहे हैं अचानक आपको आर्थिक लाब होगा रिष्टों की तमाम समस्या आपकी हल होगी किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा करकराशी धन लाब के योग बन रहे हैं स्वास्थ्य आपका अच्छा बना रहेगा पारिवारिक तनाव आपका समाप्त होगा पीपल के व्रिक्ष में अगर जल अरपित करें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा अब किसी व्यक्ती को देख करके उसके लक्षणों से उसकी आदत से उसके स्वभाव से कैसे जानेंगे कि शुक्र उसका मजबूत है शुक्र अगर मजबूत होगा तो व्यक्ती बहुत अट्रेक्टिव होगा बहुत आकर्शक होगा दिखने में कैसा भी हो तो दिखने में कैसा भी हो लेकिन व्यवहार और स्वभाव अद्भुत होगा ऐसे लोग अपने व्यवहार से, अपनी मृदुता से, अपने स्वभाव से लोगों को अपने वश्मे कर लेते हैं ऐसे लोग जीवन में बिना प्रयास के बहुत ज्यादा नाम और यश अरजित करते हैं और अमूमन ग्लैमरस होते हैं दिखने से नहीं, प्रजेंटेशन से, अपने काम से ग्लैमर होता है उनके चारो तरफ ऐसे लोगों को इस्त्रियों से बहुत सम्मान मिलता है, इस्त्रियों की तरफ से जीवन में बड़ा सपोर्ट होता है और दामपत्य जीवन इनका सुखद होता है, अच्छा होता है ऐसे लोगों को नीद बहुत अच्छी आती है और सोने में तेज होते हैं, कहीं भी बैठे बैठे सो जाएंगे, कहीं भी बैठे बैठे इनको नीद आजाएगी सुख और सुविधा इनको बड़ी आसानी से मिल जाती है गाड़ी इनके पास हो या ना हो, लेकिन बढ़िया गाडियों में घूमेंगे घर बढ़िया हो नहो किराय के शांदार बंगले में रहेंगे यानि हो सकता है सुविधा नहों इनके पास लेकिन सुख इनके जीवन में हर तरीके से इनके पास जरूर रहता है अगर आपका शुक्र कमजोर है तो क्या उपाय करें उसे मजबूत बनाने के लिए ये आपको आगे बताएंगे लेकिन फिलहाल आपको याद दिला दें कि कारिक्रम के अंत में हम आपको बताएंगे स्वस्त रहने के सरल उपाए निरोगी भब में और देंगे सफलता का एक विशेश उपाए सक्सिस मंत्र में चलिए अब जान लेते हैं सिंग, कन्या, तुला और व्रिश्चिक राशी के लोगों का दैनिक राशिफल सिंग राशी बेवज़ा के विवाद से बचाव करें वाहन सावधानी से चलाएंगे धन के खर्चों पर ध्यान दें शनी मंत्र का अगर जब करने ओम शंग शनेश्चराय नमा तो निश्चित रूप से दिन के मुश्किले कम हो जाएंगे कन्या राशी धन लाब के योग बन रहे हैं काम की बाधा आपके दूर होगी किसी मनो रंजन में व्यस्त बने रहेंगे किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा तुलाराशी आर्थिक स्थिती में आपके सुधार होगा स्वास्थ आपका ठीक बना रहेगा दूसरों की जिम्मेदारियां ना लें खाने पीने की वस्तुका अगर दान कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा व्रिश्चिक राशी रुका हुआ धन आपको प्राप्त होगा जीवन साथी के साथ तालमेल बेहतर होगा करियर की समस्याएं आपकी हल होगी किसी निर्धन व्यक्ति को धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा अब मान लिया कि आपने लक्षणों से ये बात समझ ली कि आपका शुक्र कमजोर है और शुक्र के कमजोर होने की वज़़ से जीवन में सुख, शान्ती, सुबिधा आपको नहीं मिल पा रही है तो शुक्र को बेहतर करने के लिए क्या करें? शुक्र के मंत्रों का भोर में जब करें शुक्र को मौर्निंग स्टार भी कहते हैं तो अरली मौर्निंग शुक्र के मंत्र का जब करें ओम शुंग शुक्राए नमह या ओम द्रांग द्रींग द्रांग सह शुक्राए नमह इस मंत्र का रोज सुबा भोर में जब करिए हलकी सुगंध वाले इत्र का लाइट फ्रिग्रिंस वाले इत्र का प्रियोक करिए साप सुथरे और अनुसाशित तरीके से रहिए साफ कपड़े पहनिए और डिसिप्लिंड तरीके से रहिए प्राता काल मिस्री जरूर खाईए और दोपहर के भोजन में दही जरूर खाईए इससे आपके शुक्र को शक्ती मिलेगी सफेद रंग का या गुलाबी रंग का खूब प्रियोक करिए इससे आपको निश्चित रूप से लाब होगा महिलाओं और बच्चों के साथ अपना व्यवहार अच्छा रखिएगा क्योंकि महिलाओं बच्चों से शुक्र का सीधा संबंद है तो अगर आप महिलाओं के साथ बच्चों के साथ अपने संबंद ठीक रखते हैं तो इससे भी शुक्र को ताकत मिलेगी सलाह लेकर के एक ओपल या एक जरकन इन दोनों में से कोई एक रत्न पहनिये या हीरा पहनिये लेकिन सलाह लेने के बाद तो अगर आप शुक्र को प्रबल करते हैं शुक्र को मजबूत करते हैं तो जीवन में हैपिनेस पाना, जीवन में खुशिया पाना आपके लिए आसान होगा देखिए जो शुक्र है वो किसी व्यक्ति के भी चाहे वो इस्तरी हो, चाहे वो पुरुश हो उसके दामपत्य जीवन का स्वामी होता है बाकी चीजों को आप भले ही एड़िस्ट कर लें लेकिन अगर शुक्र गड़बड होगा कमजोर होगा तो आपकी फेमिली लाइफ आपकी मेरिटल लाइफ में इस वज़ा से दिक्कतें जादा होंगी इस वज़ा से समस्याइं जादा होंगी तो अगर आपके वैवाहिक जीवन में हमेशा दिक्कत रहती है आँख मूंद कर मान लीजिए 90 प्रतिशत मामले में आपका शुक्र गड़बड होगा या बेहत कमजोर होगा और अगर आप अपने दामपत्य जीवन को बेहतर करना चाहते हैं क्योंकि शुक्र कमजोर है बेहतर नहीं है तो आप दो छोटे छोटे उपाय करिए हर शुक्रवार को शिवलिंग पर जल अर्पित करिए और प्राथना करिए कि आपका वैवाहिक जीवन बेहतर हो और दूसरा काम आप ये करिए कि शुक्रवार को किसी बालिका को किसी महिला को किसी इस्त्री को अगर आप सफेद मिठाई का दान कर दें तो आपके लिए बहुत शुब होगा चलिए अब जान लेते हैं धनू, मकर, कुम्ब और मीन राशी के लोगों के लिए दैनिक राशीफल धनू राशी परिवार में विवादों से बचाव करें लिखा पढ़ी में सावधानी रखें वाहन सावधानी से चलाएंगे 108 बार अगर शनी मंत्र का जब करने ओम शंग शने शराय नमह तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा मकराशी छोटी यात्रा के योग बन रहे हैं करियर में आपको सफलता मिलेगी रुका हुआ काम आपका बन जाएगा खाने पीने की वस्तुका अगर दान करें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा कुम्भराशी स्वास्थ्य आपका अच्छा बना रहेगा आर्थिक स्थिती में आपके सुधार होगा काम का दबाव थोड़ा कम होगा किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा मीन राशी सिक्षा प्रतियोगिता में सफलता मिलेगी धन की स्थिती में आपके सुधार होगा काम में व्यस्तता आपकी बनी रहेगी पीपल के व्रिक्ष में अगर आप जल अर्पित कर दें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा अब जान लेते हैं स्वस्त रहने के सरल उपाए निरोगी भग में जब भी आप व्रत समाप्त करते हैं तो तुरंत कोई भारी खाना आलू पूरी या हैवी भोजन मत करियेगा व्रत समाप्त करने के बाद पहले नीबू पानी पीजिए और उसके बाद पहला जो भोजन होगा वो हलका और सात्विक भोजन होना चाहिए तो ऐसा करने से व्रत के बाद आप बीमार नहीं पड़ेंगे चलिए अब जान लेते हैं 2 सितंबर 2023 का सकसिस मंत्र क्या है दिनांग 2 सितंबर दिनशनीवार को प्रातह काल एक बार हनुमान 40 का प्रेम पूर्वक पाठ करियेगा इसके बाद हनुमान जी से कृपा की प्रातना करियेगा अगर आप ऐसा करते हैं तो दिन भर के कारियों में आपको सफलता अवश्य मिलेगी तो आपका दिन शुब हो, मंगल मैं हो, इसी कामना के साथ मुझे दीजिए इसाज़त